Hello guys, welcome back to my YouTube channel. लेकर आ चुका हूँ फिर से एक और धमाकेदार वीडियो। आज का वाला वीडियो बहुत ही कमाल का इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि गाइज आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा BGMI new update में हम अपने फ्रेंड को पार्टनर में ऐड कैसे कर सकते हैं, और अगर हमारा पहले से कोई भी फ्रेंड ऐड है तो उसे हमें डिलीट करके अगर हम दूसरे फ्रेंड को ऐड करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं। तो स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, वीडियो को कंप्लीट देखना। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो आपको जरा सा भी पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब और साथ में ऑल नोटिफिकेशन को भी दबा दें, ताकि इसी तरीके की आने वाली वीडियो हमारी सबसे पहले आपको देखने के लिए मिल सके। तो बिना टाइम वेस्ट आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले अपनी प्रोफाइल पे क्लिक करना है और हम जैसे प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमें कनेक्शन का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। तो जैसे हम क्लिक करेंगे तो गाइस इस तरीके से ओपन हो जाएगा। अगर आपके यहाँ पे फ्रेंड नहीं आ रहे हैं तो गाइस किस तरीके से आएंगे, हमें यहाँ पे मैनेज पे क्लिक कर देना है। मैनेज पे क्लिक करने के बाद ये जो हमारे फ्रेंड हैं वो जितने भी कनेक्शन में हैं वो यहाँ पे आ जाएंगे। वो यहाँ पे कैसे आएंगे गाइस, सबसे पहले हमें अपने फ्रेंड को रिक्वेस्ट भेजनी पड़ती है, तो उसके लिए हमें बीच वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। हम जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमें रिक्वेस्ट कनेक्शन का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में तो गाइज यहाँ पे हमें उस फ्रेंड को भेजनी है रिक्वेस्ट जिस फ्रेंड को हम ऐड करना चाहते हैं। तो गाइज यहाँ पे मैं आपको ब्रोमेंस में करके दिखा देता हूँ, क्योंकि बडी में मेरे 5 फ्रेंड ऑलरेडी हो चुके हैं। तो ब्रोमेंस पे मैंने क्लिक करा और ओके कर दिया। तो गाइज यहाँ पे जो मेरा फ्रेंड को रिक्वेस्ट पहुँच चुकी है, आप देख सकते हैं। उसके बाद में गाइज ये फ्रेंड हमारा अगर इस रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर लेता है तो वो फ्रेंड हमारे यहाँ पे कनेक्शन में आ जाएगा। आप देख सकते हैं मेरे काफ़ी सारे फ्रेंड यहाँ पे कनेक्शन में आ चुके हैं। उसके बाद में गाइज हमें क्या करना है, अगर हमारा पहले से ऑलरेडी फ्रेंड हमारे ऐड है तो उसके लिए हमें पार्टनर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे हमें 3 लाइन देखने के लिए मिल जाएगी। तो यहाँ पे हमें रिमूव का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, हमें रिमूव पे क्लिक करना है और ओके कर देना है। तो गाइज जो हमारा फ्रेंड पार्टनर में ऐड है वो यहाँ से डिलीट हो चुका है। तो गाइज मैंने आपको डिलीट करके इसलिए दिखाया, अगर आपका पहले से है तो यहाँ से आप डिलीट कर लें, और अगर नहीं है आपको कोई न्यू फ्रेंड ऐड करना है तो उसके लिए यहाँ पे कोई भी जाने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद में हमें वो फ्रेंड देखना है कि जिसको हमें रिक्वेस्ट भेजनी है। तो गाइज यहाँ पे हमारे सारे फ्रेंड के ऊपर 3 लाइन देखने के लिए मिल जाती है और हमें 3 लाइन पे क्लिक करना है और यहाँ पे हमें रिक्वेस्ट पार्टनर का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। तो गाइज हमारे फ्रेंड को जो है यहाँ से रिक्वेस्ट चली जाएगी। तो जो हमारे फ्रेंड के पास रिक्वेस्ट जाएगी वो मैं आपको दिखा देता हूँ। हमें बैक आना है तो यहाँ पे हमें अपनी फ्रेंड लिस्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे हमें बेल आइकन पे हम जैसे क्लिक करेंगे तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर वाली जो रिक्वेस्ट है ये हमारी पार्टनर की है। तो गाइज यहाँ पे आप देख भी सकते हैं लिखा हुआ Request to become your partner. अगर मैं यहाँ से एग्री कर देता हूँ तो गाइज इस रिक्वेस्ट को मैं आपको जब दिखाऊंगा, पहले मैं अपनी प्रोफाइल दिखा देता हूँ कि मेरी प्रोफाइल में मेरा प्लेयर सिंगल है या पार्टनर ऐड है। तो मैं जैसे क्लिक करूँगा तो गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मेरा प्लेयर है वो सिंगल है। और मैं एक बार और आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे भी आप देखेंगे तो यहाँ पे भी सिंगल है। तो इसके बाद में मैं आपको एग्री करके दिखा देता हूँ। मैं जैसे ही एग्री करूँगा तो गाइज जो मेरा फ्रेंड है वो यहाँ पे पार्टनर में ऐड हो चुका है। तो मैं अब आपको क्लिक करके दिखा देता हूँ। तो गाइज आप देख सकते हैं तो गाइज यहाँ पे हमारा जो फ्रेंड है वो पार्टनर में ऐड हो चुका है। इसी तरीके से आप भी अपने फ्रेंड को न्यू अपडेट में ऐड कर सकते हो। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।